नमस्कार दोस्तों दोस्तों देखिये जैसा कि पहले हमारे गरों में चपर बने होते थे जिसमें सरकंडे या कडियों की छत होती थी जो की ठंडी होती थी और जैसे जैसे उसकी जगए कची छतों की जगए आगे हैं लेंटर पे और लेंटर के बाद महारे पश्वों के आने लग दिया क्योंकि वो लगानी आसान होती है तो उसमें एक दिक्कत आती है जैसे ही अब गरम दिन शुरू होंगे मार्च में अपरेल मही में तो हीट स्टोक एक ऐसी बड़ी समस्या जिसकी वज़े से पसुस्टेस में आगे उसका दूर्द का उत्पादन खतम हो जाता है तो उस समस्या को सोलुशन को देखते हुए यां टीटीशी मेले में हमारे को एक सनी कुमार जी मिले है जो चंडेगर से आया यह टाटा की शीट में डील करते हैं और यह एक ऐसा फॉर्मूला है देखिए आने वाले समय में टीन की च्छत के नीचे यह पफ शीट इंसु लिए या इंडस्टी में काम्याब है यह जो है जो है नॉर्मल हमारी शीट होती है इसके अंदर ने यह पफ नहीं होता है उसकी वज़से क्या होता है बदोंको फीट बगारा जादा रगती है और जब इसकी मुटाई और इसकी वह बगारा सब कुछ रहेगा उससे हमारा ऐसा होता है कि इसमें घर्मी हीट बगारा नहीं होती है जो बारिस बढ़ती है बारिस की जो आवाज बगारा होती है बूह भी नहीं जादा करने को इसकी पूरिक सर्थियों में जो सब्सक्राइब कोई किसान शाथी आप से लेना चाहिए टाटा की शीट लगी हुई तो सब्सक्राइब करें आप हमसे भी किसम बगा सकते हैं या फिर हिसार में ही हमारे डिलर है अच्पी स्टेल से बहां मिले है तो इस मेले में कुछ रिया है तो या शेम रेट है शेम रेट है अपना कॉंटेक्ट नमबर दे दीजी एक बारकस दोस्तों यह परदीप शिंगला जी है जो बिजनस मेंजर है 8540-06-992 आप इंसे संपर कर सकते हैं शीट के बारे में जानकारी लेने के लिए कौन सी शीट किस रेट की है धन्यवाद संदी जी थैंक्यू सब्सक्राइब